Commercial paper is also a source of finance. Commercial paper वो होता है जो एक कंपनी किसी दूसरी कंपनी को इशू करती है। ये एक अनसिक्योर्ड प्रोमिसरी नोट है जिसे अपनी शॉर्ट टर्म नीड को पूरा करने के लिए एक फर्म किसी दूसरे फर्म को इशू कर सकता है, किसी दूसरे बिजनेस फर्म हो या इंश्योरेंस कंपनी हो या पेंशन फंड हो या बैंक को इशू कर सकता है। ये जो होते हैं इशू किए जाते हैं 90 डेज टू 364 डेज, 90 दिन से लेकर के 364 दिनों के लिए इशू किए जा सकते हैं। Amount raised by commercial paper is generally very large, बड़ा अमाउंट को रेज कर सकते हैं इस Commercial Paper के जरिए, और इनका जो रेगुलेशन होता है वो आरबीआई के द्वारा होता है। आरबीआई रेगुलेट करते हैं Commercial पेपर्स को। merits की अगर बात करें तो इसकी मेरिट पहली है कि sold on unsecured basis, unsecured basis पर इसको सेल किया जाता है। नो रिस्ट्रिक्टिव कंडीशन, कोई कंडीशन नहीं है इसमें, रिस्ट्रिक्शन नहीं है। इसको फ्रीली ट्रांसफर किया जा सकता है, इसलिए इसके अंदर हाई लिक्विडिटी पाई जाती है, highly liquid. Provides more funds, ज़्यादा से ज़्यादा फंड्स को इकट्ठा किया जा सकता है। Cost of issuing commercial paper is lower, provides continuous source of fund. लेकिन इसकी demerits भी कुछ हैं जिसको हम लोग देखेंगे। Only financially sound and highly rated firms can issue, जो फाइनेंशियली साउंड है वही Commercial Paper को इशू कर सकते हैं। Limited to the excess liquidity available with the supplier, वो जो सप्लायर है जो फंड की सप्लाई कर रहा है उसके पास जितना पैसा होगा वो उसी हिसाब से ही आपकी फाइनेंशियल नीड को पूरा कर सकता है Commercial Paper के जरिए। एक्सटेंडिंग द डेट और the maturity of the commercial paper is not possible, अगर कोई चाहता है कि उसकी डेट को बढ़ा दे तो वो पॉसिबल नहीं है। उम्मीद करते हैं आपको इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगी होगी। तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें। कमेंट में बता सकते हैं कि किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको आप शेयर भी कर दें। अपना बहुत ख्याल रखिए, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।